C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारप्रस्तुत है पाठ चौदह खान-पान की बदलती चस्वीर प्रिष्ट संख्या एक सो दो पिछले 10-15 वर्षों में हमारी खान-पान की संस्कृति में एक बड़ा बदलाव आया है इडली, डोसा, वड़ा, सांभर, रसम अब केवल दक्षन भारत तक सीमित नहीं है ये उत्तर भारत के भी हर शहर में उपलब्द हैं और अब तो उत्तर भारत की धाबा संस्कृति लगभग पूरे देश में फैल चुकी है अब आप कहीं भी हों उत्तर भारती रोटी दाल साग आपको मिल ही जाएंगे फास्ट फूड यानि तुरंत भोजन का चलन भी बड़े शहरों में खूब बढ़ा है इस फास्ट फूड में बर्गर, नूडल्स जैसी कई चीज़ें शामिल हैं एक जमाने में कुछ ही लोगों तक सीमित चाइनीज नूडल्स अब संभवता किसी के लिए अजनबी नहीं रहे टू मिनिट्स नूडल्स के पैकेट बंद रूप से तो कम से कम बच्चे बुड़े सभी परिचित हो चुके हैं इसी तरह नमकीन के कई स्थानिय प्रकार अभी तक भले मौजूद हो लेकिन आलू चिप्स के कई विज्यापित रूप तेजी से घर-घर में अपनी जगह बनाते जा रहे हैं गुजराती ढोकला गाठिया भी अब देश के कई हिस्सों में स्वाद लेकर खाये जाते हैं और बंगाली मिठाईयों की केवल रसभरी चर्चा ही नहीं होती वे कई शहरों में पहले की तुलना में अधिक उपलब्ध हैं यानी स्थानी व्यंजनों के साथ ही अब अन्य प्रदेशों के व्यंजन पकवान भी प्राय हर ख्रेत्र में मिलते हैं और मध्यम वर्गी जीवन में भोजन विविधता अपनी जगह बना चुकी है प्रिष्ट संख्या एक सौतीन कुछ चीजें और भी हुई हैं मसलन अंग्रेजी राज तक जो ब्रेड केवल सहभी ठिकानों तक सीमित थी वह कस्बों तक पहुँच चुकी है और नाश्टे के रूप में लाखों करोणों भारतिय घरों में सेंकी तली जा रही है खान-पान की इस बदली हुई संस्कृती से सबसे अधिक प्रभावित नई पीड़ी हुई है जो पहले के स्थानी व्यंजनों के बारे में बहुत कम जानती है पर कई नए व्यंजनों के बारे में बहुत कुछ जानती है स्थानी व्यंजन भी तो अब घट कर कुछी चीजों तक सीमित रह गए हैं बंबई की पावभाजी और दिल्ली के छोले कुल्चों की दुनिया पहले की तुलना में बड़ी जरूर है पर अन्य स्थानी व्यंजनों की दुनिया में छोटी हुई है जानकार ये भी बताते हैं कि मतुरा के पेड़ों और आगरा के पेठे नमकीन में अब वह बात कहां रही यानि जो चीजें बची भी हुई हैं उनकी गुणवत्ता में फर्क पड़ा है फिर मौसम और रित्मों के अनुसार फलों खाद्यानों से जो व्यंजन और पकवान बना करते थे उन्हें बनाने की फुरसत भी अब कितने लोगों को रह गई है अब ग्रिहनियों या कामकाजी महिलाओं के लिए खर्बूजे के बीज सुखाना चीलना और फिर उनसे व्यंजन तयार करना सचमुच दोसाध्य है यानि हम पाते हैं कि एक ओर तो स्थानी व्यंजनों में कमी आई है दूसरी ओर वे ही देशी विदेशी व्यंजन अपनाए जा रहे हैं जिन्हें बनाने पकाने में सुविधा हो जटिल प्रक्रियाओं वाली चीजें तो कभी कभार व्यंजन पुस्तिकाओं के आधार पर तयार की जाती है अब शहरी जीवन में जो भागम भाग है उसे देखते हुए यह स्थित स्वाभाविक लगती है फिर कमर तोड महंगाई ने भी लोगों को कई चीजों से धीरे धीरे वंचित किया है जिन व्यंजनों में बिना मेवों के स्वाद नहीं आता उन्हें बनाने पकाने के बारे में भला कौन चार बार नहीं सोचेगा प्रिष्ट संख्या 104 खानपान की जो एक मिश्रित संस्कृति बनी है इसके अपने सकारात्मक पक्ष भी है ग्रिहनियों और कामकाजी महिलाओं को अब जल्दी तयार हो जाने वाले विविध व्यंजनों की विधियां उपलब्ध है नई पीड़ी को देश विदेश के व्यंजनों को जानने का स्योग मिला है भले ही किनी कारणों से और किनी खास रूपों में क्योंकि यह भी एक सच्चाई है कि ये विविध व्यंजन इन्हें निखालिस रूप में उपलब्ध नहीं है आजादी के बाद उद्योग धंधों नौकरियों तबादलों का जो एक नया विस्तार हुआ है उसके कारण भी खान पान की चीजें किसी एक प्रदेश से दूसरे प्रदेश में पहुँची है बड़े शहरों के मध्यम वरगी स्कूलों में जब दोपहर के टिफिन के वक्त बच्चों के टिफिन डिब्बे खुलते हैं तो उनसे विभिन प्रदेशों के वेंजनों की एक खुश्बू उठती है हम खान पान से भी एक दूसरे को जानते हैं इस दृष्ट इसे देखें तो खान पान की नई संस्कृति में हमें राष्ट्रिय एकता के लिए नए बीज भी मिल सकते हैं बीज भली भानती तबी अंकुरित होंगे जब हम खान पान से जुड़ी हुई दूसरी चीजों की और भी ध्यान देंगे मसलन हम उस बोली बानी भाशा भूशा आदि को भी किसी ना किसी रूप में ज्यादा जानेंगे जो किसी खान-पान विशेश से जुड़ी हुई है इसी के साथ ध्यान देने की बात यह है कि स्थानी व्यंजनों का पुनुरुद्धार भी जरूरी है जिन्हें अब एथनिक कहकर पुकारने का चलन बढ़ा है ऐसे स्थानी व्यंजन केवल पांच सितारा होटलों के प्रचारार्थ नहीं छोड़ दिये जाने चाहिए पांच सितारा होटलों में वे कभी कभार मिलते रहें पर घरों बाजारों से गायब हो जाएं तो यह एक दुर्भागी ही होगा अच्छी तरह बनाई पकाई गई पूड़ियां कचोड़ियां जलेबियां भी अब बाजारों से गायब हो रही है मौसमी सबजियों से भरे हुए समोसे भी अब कहां मिलते हैं उत्तर भारत में उपलब्ध व्यंजनों की भी दुर्गती हो रही है प्रिष्ट संख्या 105 अच्रज नहीं के पहले उत्तर भारत में जो चीजें गली महलनों की दुकानों में आम हुआ करती थी उन्हें अब खास दुकानों में तलाशा जाता है यह भी एक कड़वा सच है कि कई स्थानिय व्यंजनों को हमने तथा कतित आधुनिकता के चलते छोड़ दिया है और पश्चिम की नकल में बहुत सी ऐसी चीजें अपना ली हैं जो स्वाद, स्वास्थ्य और सरस्ता के मामले में हमारे बहुत अनुकूल नहीं है हो यह भी रहा है कि खान-पान की मिश्रित संस्कृति में हम कई बार चीजों का असली और अलग स्वाद नहीं ले पा रहे अकसर प्रीति भोजों और पाल्टियों में एक साथ धेरों चीजें रखती जाती हैं और उनका स्वाद गड़ मड़ होता रहता है खान-पान की मिश्रित या विविद संस्कृति हमें कुछ चीजें चुनने का अवसर देती है हम उसका लाब प्रायह नहीं उठा रहे हैं हम अकसर एक ही प्लेट में कई तरह के और कई बार तो बिलकुल विपरीत प्रकृति वाले वियन्यन परोस लेना चाहते हैं इसलिए खान-पान की जो मिश्रित विविद संस्कृति बनी है और लग यही रहा है कि यही और अधिक विकसित होने वाली है उसे तरह-तरह से जाचते रहना जरूरी है लेखक प्रयाग शुक्ल प्रिष्ट संख्या 106 प्रश्न अभ्यास निबंध से प्रश्न एक खान-पान की मिश्रित संस्कृति से लेखक का क्या मतलब है अपने घर के उदाहरण दे कर इसकी व्याख्या करें प्रश्न दो खान-पान में बदलाव के कौन से फाइदे है फिर लेखक इस बदलाव को लेकर चिंतित क्यों है प्रश्न तीन खान-पान के मामले में स्थानियता का क्या आर्थ है निबंध से आगे एक घर में बातचीत करके पता कीजिए कि आपके घर में क्या चीज़ें पकती हैं और क्या चीज़ें बनी-बनाई बाजार से आती हैं इनमें से बाजार से आने वाली कौन सी चीजें आपके मा पिताजी के बचपन में घर में बनती थी दो, यहां खाने पकाने और स्वाद से सम्मंधित कुछ शब्द दिये जा रहे हैं इन्हें ध्यान से सुनिये और इनका वर्गी करण कीजिये शब्द हैं उबालना, तलना, भूनना, सेकना, दाल, भात, रोटी, पापड, आलू, बैंगन, खट्टा, मीठा, तीखा, नमकीन, कसैला इनका तीन प्रकार से वर्गी करण करना है, पहला, भोजन, दूसरा, कैसे पकाया, तीसरा, स्वाद तीन, छोंक, चावल, कड़ी, इन शब्दों में क्या अंतर है, समझाईए इन्हें बनाने के तरीके विभिन प्रांतों में अलग-अलग हैं, पता करें कि आपके प्रांत में इन्हें कैसे बनाया जाता है चार, पिछली शताबदी में खान-पान की बदलती हुई तस्वीर का खाका खींचें, तो इस प्रकार होगा सन साथ का दशक, छोले भटूरे, सन सतर का दशक, इडली डोसा, सन असी का दशक, तिब्बती या चीनी भोजन, सन नव्वे का दशक, पीजसा या पाव भाजी इसी प्रकार, आप कुछ कपड़ों या पोशाकों की बदलती तस्वीर का खाका खींचें पांच, मान लीजिए कि आपके घर कोई मेहमान आ रहे हैं, जो आपके प्रांत का पारंपरिक भोजन करना चाहते हैं उन्हें खिलाने के लिए घर के लोगों की मदद से एक व्यंजन सूची यानि मेन्यू बनाईए प्रिष्ट संख्या 107, अनुमान और कल्पना एक, फास्ट फूड यानि तुरंत भोजन के नफे नुकसान पर कक्षा में वाद विवाद करें दो, हर शहर कस्बे में कुछ ऐसी जगहें होती हैं जो अपने किसी खास व्यंजन के लिए जानी जाती हैं आप अपने शहर कस्बे का नक्षा बना कर उसमें ऐसी सभी जगहों को दर्शाइए तीन, खान पान के मामले में शुधता का मसला काफी पुराना है आपने अपने अनुभाव में इस तरह की मिलावट को देखा है किसी फिल्म या अखबारी खबर के हवाले से खान पान में होने वाली मिलावट के नुक्सानों की चर्चा कीजिए भाशा की बात एक, खान पान शब्द, खान और पान दो शब्दों को जोड़ कर बना है खान पान शब्द में और छिपा हुआ है जिन शब्दों के योग में और अत्वा या जैसे योजक शब्द छिपे हुँ उन्हें द्वंद्व समास कहते हैं यहां द्वंद्व समास के कुछ उदाहरण दिये गए हैं इनका वाक्यों में प्रयोग कीजिए और अर्थ समझिए उदाहरण है सीना पिरोना 2. कई बार एक शब्द सुनने या पढ़ने पर कोई और शब्द याद आ जाता है आईए शब्दों की ऐसी कड़ी बनाएं यहां शुरुवात की गई है उसे आप आगे बढ़ाईए कक्षा में मौखिक सामोहिक गतिविधी के रूप में भी इसे दिया जा सकता है इडली, दक्षन, केरल, ओनम, त्योहार, छुट्टी, आराम अब इसे आप आगे बढ़ाईए कुछ करने को, उन विज्यापनों को इकठा कीजिए जो हाल ही के ठंडे पे पदार्थों से जुड़े हैं उनमें स्वास्थ और सफाई पर दिये गए ब्योरों को छाट कर देखें कि हकीकत क्या है अभी आप सुन रहे थे ये पार्ट प्रस्तुती C I E T N C E A T नई दिल्ली भारत